दोस्तों नमस्कार, स्वागत है मौर्य जी न्यूज़ चैनल में। दोस्तों एक बार हम फिर उपस्थित हुए हैं आप लोगों के समक्ष नई जानकारी लेकर के। आज जानकारी नई नई क्या है इस पर हम बात करेंगे। दोस्तों पूरे विश्व में कोरोना वायरस का कहर बहुत तेज़ी से बढ़ रहा है। रिकॉर्ड इतना हो चुका है कि जो आपको सुनने से ऐसा लगेगा कि क्या पूरी दुनिया गर्त में चली जाएगी। दोस्तों और खबरों की दुनिया में ऐसी खबरें बताऊंगा दोस्तों, क्या सरकार इन चीज़ों से अनजान है, बेखबर है या जानबूझकर ऐसा कर रही है? अगर ऐसा जानबूझकर कर रही है तो दुनिया, इस दुनिया में इस भारत को कोई नहीं बचा सकता। ये गर्त होकर रहेगा, इसमें कोई शक नहीं है। दोस्तों आपको बताएंगे कौन सी खबरें हैं जो सरकार नज़रअंदाज कर रही है या जानना नहीं चाहती है, उस पर सवाल नहीं उठाना चाहती है, या मीडिया क्या कर रही है, मीडिया पे भी सवाल उठ रहे हैं। दोस्तों कौन से सवाल उठ रहे हैं इसको बाद में बताएंगे, लेकिन सर्वप्रथम ये बताने की कोशिश करेंगे पूरे विश्व में आज रिकॉर्ड क्या पहुंचा है कोरोना वायरस का, कितने लोग मृत्यु को प्राप्त हो चुके हैं, कितने ठीक हो चुके हैं और भारत की स्थिति क्या है। भारत की स्थिति क्या है, आज जिस रफ्तार से कोरोना वायरस भारत में फैल रहा है, आगे स्थिति क्या होगी, प्रधानमंत्री ने जो कहा है उस पर क्या एक्शन लिया जा रहा है। दोस्तों इस पर बात करेंगे। दोस्तों सभी खबरें दिखाने से पहले, बताने से पहले हम चाहेंगे दोस्तों, अगर आप पहली बार चैनल पर न्यूज़ देख रहे हैं तो आपसे रिक्वेस्ट है चैनल को सब्सक्राइब कर लें और साथ में बेल आइकन घंटी को दबा दें ताकि latest news सर्वप्रथम मिलती रहे दोस्तों। और आते हैं अपने लेटेस्ट खबर की तरफ। दोस्तों आपको सर्वप्रथम ये बताना चाहेंगे आज भारत की वो पूरे विश्व में स्थिति क्या है, पूरे विश्व की स्थिति क्या है, कितने कोरोना वायरस पूरे विश्व में फैल चुके हैं, तो आपको लेटेस्ट जानकारी देना चाहेंगे। इस समय नौ लाख छप्पन हज़ार पाँच सौ अट्ठासी लोग संक्रमित हो चुके हैं और रिकवर कितने हुए हैं, मतलब अच्छे कितने हुए हैं, दो लाख दो हज़ार सात सौ अट्ठाईस लोग अच्छे हो चुके हैं और डेथ कितनी हुई है, अड़तालीस हज़ार पाँच सौ तिरासी लोग मृत्यु को प्राप्त हो चुके हैं। ये है रही पूरे विश्व की बात। आते हैं अपने भारत का आंकड़ा जान लीजिए। भारत का आंकड़ा क्या आंकड़ा है? भारत का आंकड़ा यह है दोस्तों, आज की डेट में 2341 लोग संक्रमित हो चुके हैं। जो 3-4 दिन में ये आंकड़ा इतनी गंभीरता से इतनी तेजी से बढ़ा है दोस्तों, आगे आने वाले समय में क्या शंकाएं जताई जा रही हैं उसको हम ही बताएंगे दोस्तों। और कितने लोग ठीक हुए हैं, अपने यहाँ एक सौ सतहत्तर लोग भारत में ठीक हुए हैं, अड़सठ अड़सठ लोग मृत्यु को प्राप्त हो चुके हैं दोस्तों।
ये रही बड़ी खबर दोस्तों। और आगे अंदेशा क्या दिखाया जा रहा है, जिस रेशियो से ये बढ़ रहा है, विद्वानों का यह कहना है अगर इसी रेशियो से अगर आगे बढ़ता रहा, ये 21 दिन अगर कंट्रोल में नहीं आए, खुद प्रधानमंत्री मोदी ने कहा है अगर ये 21 दिन कंट्रोलिंग में नहीं आए, अगर 21 दिन ये कंट्रोलिंग में नहीं आए तो भारत की स्थिति बहुत भयावह होगी दोस्तों। और भयावह इसलिए भी होगी क्योंकि प्रधानमंत्री ने जो अपील की है लोग उसे ठीक से फॉलो नहीं कर रहे हैं और अपील करने में, लॉकडाउन करने में जो उनसे त्रुटियां हुई हैं, उन त्रुटियों के चलते भी ये कोरोना वायरस भी तेज़ी से फैल रहा है। वो त्रुटियां क्या है उसे भी हम बताना चाहेंगे। त्रुटियां ये है, ठीक से प्लानिंग ना की, नहीं की गई और एक बारगी, एक साथ ही, एक शब्द में ही लॉकडाउन कर दिया गया, ये बहुत बड़ी कमी हुई। इससे क्या हुआ? इससे ये हुआ अपने यहाँ की मीडिया, अपने यहाँ का जो सिस्टम है वो अच्छी तरीके से काम नहीं किया। जहाँ लोग फंसे रहे वहाँ फंसे ही रहे और वहाँ ये बताया गया जो जहाँ पर है वहीं पर ही रहे। ये बात जो कही गई इसके चलते हुआ क्या, बात तो अच्छी कही गई, जो जहाँ रहे वहीं रहे, कहीं इधर उधर ना जाए, इससे कोरोना वायरस अधिक फैल सकता है। बहुत अच्छी बात है, जो जहाँ रहे वहीं पर ही रहे कहा गया। लेकिन, लेकिन इस पर इस पर जो जो शासन प्रशासन है वो मुस्तैदी से काम में नहीं आया, पुलिस कर्मी ठीक से काम नहीं किया। तो अगर ठीक से जांच करते कहीं पे कोई रुका हुआ तो नहीं है, कोई भीड़ तो नहीं कहीं धर्म सभा में या कहीं पर गुरुद्वारे में या कहीं पर लोग इकट्ठा तो नहीं हो गए हैं और भारी संख्या में इकट्ठा हो गए हों और महामारी की स्थिति वहाँ पर आ जाए, कोरोना वायरस तेज़ी से वहाँ फैल जाए। हुआ दोस्तों वही जो अंदेशा था। <coughs> लोग काफ़ी संख्या में लोग संक्रमित हो रहे हैं। आज यही कारण है कि जो लोग जहां पर रुक गए वहां पर उनको अच्छी तरह से रिकवर नहीं किया गया। आज स्थिति ये हो गई कि वहाँ से एक जैसे बम फटता है कोरोना वायरस को, उसी प्रकार फटने लगे हैं और तेज़ से कोरोना वायरस पूरे दुनिया, पूरे भारत में फैल रहा है दोस्तों। और हम आपको बताना चाहेंगे, क्या बताने की कोशिश की गई थी, यह हमने बताया था आपसे कि कौन सी किस खबर को सरकार नहीं ध्यान दे रही है, उस खबर को बहुत तेज़ से वायरल हो रहा है वीडियो और बहुत सारे न्यूज़ चैनल इस बात को बता चुके हैं कि आज भारत की स्थिति यह है, भारत अपनी साख को बचाने के लिए यहाँ पे स्वास्थ्य किट जो हैं, हेल्थ केयर किट, वो डॉक्टरों को उपलब्ध नहीं हो पा रहे हैं, वो अपनी सुरक्षा स्वयं नहीं कर पा रहे हैं। ये भी वीडियो वायरल हो रहे हैं दोस्तों। इस बात को समझना चाहिए, जब हमारे यहाँ की स्वास्थ्य किट, मास्क, ये सब वस्तुएं जो है नर्सों को उपलब्ध नहीं हो गई, डॉक्टरों को उपलब्ध नहीं हो गए और होंगी तो ये कैसे किस प्रकार से इलाज करेंगे दोस्तों। ये बहुत बड़ी कमी है। इस कमी को सरकार को अनदेखा नहीं करना चाहिए। जो खबर निकल कर आ रही है अगर वो बात सही है तो सरकार बहुत गलत काम कर रही है, इस देश के और जनता के साथ खिलवाड़ कर रही है। वो खबर ये है दोस्तों जो सुनने को मिल मिल रहा है, सार्बिया को 90 टन जो है हेल्थ केयर किट भेजे गए हैं, स्वास्थ्य सामग्री भेजी गई है, निर्यात किया गया है दोस्तों। ये अगर निर्यात किया गया है, अगर ये सही खबर है और जो न्यूज़ चैनल बता रहे हैं उस चैनल का नाम हम बता रहे हैं नेशनल जनमत। नेशनल जनमत ने बताया है कि सर्बिया को 90 टन हेल्थ केयर किट भेजे गए हैं, हेल्थ सामग्री भेजी गई हैं। और तो दोस्तों ये बहुत उस प्रकार की खबर है जो लोगों के साथ खिलवाड़ कर रही है। आज यहाँ पर मेडिकल में, अस्पतालों में, नर्सों के पास, डॉक्टरों के पास स्वास्थ्य सुविधाएं नहीं हैं, उनके पास अपने सुरक्षा के लिए हेल्थ किट नहीं है। बताओ वो किस प्रकार से इलाज करेंगे। वो यहाँ रोना रो रहे हैं और मरीज तड़प तड़प के मर रहे हैं, स्वास्थ्य चरम सिस्टम जो है चरमरा रहा है। आज स्थिति ये हो गई, यहाँ पे जांच बहुत ज़्यादा थोड़े हो पाती है, बहुत कम जांचें हो पाती है। आज ज़रूरत है, सभी घर में सर्दी जुकाम खांसी ये सब चल रहा है, लेकिन ज़रूरत है जांच करने की। कोई किसी घर में खांसी आ रही है, खसखस की खांसी आ रही है, ससराहट भी है, लेकिन ये पहले भी होता था, बुखार भी आ रहा है, ये पहले से ही बुखार आ रहा है। ये आम समस्याएं हैं लोगों के अंदर बहुत पहले से हो रही हैं, लेकिन वो यही समझता है ये कोरोना वायरस नहीं है, इससे कोई प्रॉब्लम नहीं है। लेकिन इन लोगों की जांच भी होनी चाहिए, कहीं ऐसा तो नहीं है कोरोना वायरस का संकेत हो, इसकी जांच होनी चाहिए। लेकिन समस्या बद से बदतर है, इसलिए इसकी जांच नहीं हो पा रही है। क्या इस बात को आप मानते हैं? सवाल कमेंट बॉक्स में लिखिए जवाब दोस्तों, और प्रतिक्रिया भी अपने कमेंट बॉक्स में दें। तो दोस्तों बताएं। और एक बात और हम कहना चाहेंगे दोस्तों, डब्ल्यू एच ओ का दावा है हवा से नहीं फैल सकता कोरोना का वायरस। इस बात को आप जान लीजिए। जो डब्ल्यू एच ओ ने दावा किया है इसको हम आप लोगों को बताना चाहेंगे। कोरोना पूरी दुनिया में तेज़ी से फैल रहा है, ऐसे में सोशल डिस्टेंस करते करने को कहा जा रहा है। इसके चलते लॉकडाउन भी किया गया है, जा, जागरूकता भी फैलाई जा रही है, साथ ही कई तरह के अफवाहें भी फैल रही हैं। एक ऐसी ही अफवाह यह है कि कोरोना हवा से फैलता है, इसका विश्व स्वास्थ्य संगठन ने खंडन किया है। डब्ल्यू एच ओ ने साफ किया है कि कोरोना सिर्फ संक्रमित व्यक्ति के संपर्क में आने से फैलता है, कोरोना का संक्रमण हवा से नहीं फैलता, वो सिर्फ थूक के कणों से ही फैलता है। ये वे कण कफ, छींक और बोलने से शरीर से बाहर निकलते हैं।
थूक के कण इनमें हल्के, इतने हल्के नहीं होते, इतने हल्के नहीं होते हैं जो हवा के साथ वहाँ से उड़ जाएं। वो बहुत जल्द ही ज़मीन पर गिर जाते हैं। विश्व स्वास्थ्य संगठन के अनुसार अगर कोई संक्रमित व्यक्ति के को एक मीटर के दायरे में खड़ा होता है तो कोरोना के सांस के जरिए उसके शरीर से जा सकता है। अगर किसी सतह पर किसी संक्रमित व्यक्ति के थूक के कण गिरे हों और उस सतह को कोई कोई शख्स छूकर अपने आँख, नाक, मुंह को छू ले तो भी वायरस हाथ के जरिए शरीर में जा सकता है। ऐसे में हाथ लगा लगातार धोते रहना जरूरी है। कोरोना का प्रकोप तेज़ी से पूरी दुनिया में फैल रहा है। दुनिया में तो दोस्तों ये बताने की कोशिश की गई है इसमें कि कोरोना वायरस हवा से नहीं फैलता है। अगर एक मीटर के अंदर आप खड़े होते हैं, किसी व्यक्ति से दूरी बना करके एक मीटर से अगर दूर खड़े होते हैं तो ये थूक के जरिए हवा में मूव करता है, थूक के जरिए। तो इस रनिंग को अगर कोई बोलता है आपके सामने एक मीटर की दूरी नहीं बनाए हैं तो सांस के आवागमन के द्वारा बोलने के दौरान या सांस लेने के दौरान एक मीटर की दूरी अंदर हैं तो आपको संक्रमण हो सकता है दोस्तों। अगर एक मीटर से दूर हैं तो संक्रमण नहीं होगा। तो इस बात को भी जानने की ज़रूरत है दोस्तों। ये खबर आपको कैसी लगी? अगर अच्छी लगी है दोस्तों तो लाइक शेयर कमेंट जरूर करें और अपनी प्रतिक्रिया कमेंट बॉक्स में लिखें। धन्यवाद दोस्तों।